दोस्तों, vishwa bharti विश्वविद्यालय में नई भर्ती आई है। अच्छे खासे पदों पर यह भर्ती है। इसमें अलग अलग तरह का पोस्ट है। M T S, L D C, U D C, steno, librarian, अलग अलग तरह का पोस्ट है। यह जो भर्ती है दोस्तों नॉन टीचिंग पोस्ट की। तो चलिए इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी देखिए। फॉर्म कैसे क्या फिलअप करना है, सैलरी कितना क्या मिलेगा, फॉर्म भरने के लिए योग्यता क्या कुछ है, कितना एग्जाम होगा, एग्जाम का पैटर्न, सिलेबस, सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ से ऑफिशियल वेबसाइट पर, तो ये रहा दोस्तों vishwa bharti विश्वविद्यालय का ऑफिशियल वेबसाइट। और भर्ती संबंधित जानकारी के लिए आपको कैरियर सेक्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिएगा तो 17 अप्रैल 2023 के डेट में recruitment नॉन टीचिंग पोस्ट का यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट यानी विज्ञापन है। तो चलिए इस एडवर्टाइजमेंट को डाउनलोड करते हैं और ये डाउनलोड हो गया है। तो यहाँ पर आप देखिएगा भर्ती, तो फॉर्म भराना शुरू हो गया है। फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट रखा गया है 16 मई 2023 रात 12 बजे तक आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। विज्ञापन संख्या 1 2023 के अंतर्गत 17 अप्रैल 2023 को नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये vishwa bharti क्या है। तो vishwa bharti Shanti Niketan दोस्तों एक केंद्रीय विश्वविद्यालय है। इसमें नॉन टीचिंग पोस्ट की यानी गैर शैक्षणिक जो पढ़ाने से रिलेटेड पोस्ट नहीं है, जैसे M T S, L D C, जो भी ऑफिस वाला जॉब से रिलेटेड पोस्ट है, इसकी यह भर्ती आई है। इसमें आप देखिएगा तो अलग-अलग तरह का पोस्ट है। रजिस्ट्रार हो गया, finance officer, librarian, deputy registrar, सभी तरह का इसमें पोस्ट है। तो ये हायर लेवल का पोस्ट हो गया, ग्रुप ए का लेवल 14, इसमें सैलरी बहुत ज़्यादा मिलने वाला है। यहाँ पर सीटों की संख्या एक ही है, एक दो ये हायर लेवल पोस्ट में है। बाकी जो M T S, U D C, L D C का पोस्ट है, इसमें अच्छे खासे सीट है, तो उसके बारे में आप सभी को देखना है। और ये जो भी पोस्ट हायर लेवल का, इसमें सैलरी अच्छा खासा मिलेगा, तो क्वालिफिकेशन भी में भी बहुत सारे चीज़ मांगा गया है। यहाँ पर आप देखिएगा अपर डिवीज़न क्लर्क या ऑफिस असिस्टेंट का ग्रुप सी का हो गया, तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज सीटों की संख्या है। इसके बाद देखिएगा lower division clerk, junior office assistant cum typist का, तो ग्रुप सी का लेवल 2 का है। तो लेवल 2 यानी लेवल 2 के अनुसार इसमें आपको सैलरी मिलने वाला है। सीटों की संख्या में देखिएगा तो 99, 26 इस तरह से कैटेगरी वाइज सीटों की संख्या दिया हुआ है। जनरल में कितना है, नेम ऑफ द पोस्ट सारा कुछ यहाँ पर बताया गया। इसके बाद देखिएगा M T S, M T S multitasking staff, इसमें सीटों की संख्या अच्छा खासा है। ग्रुप सी लेवल 1 405, यहाँ पर देखिएगा तो 177, 40, 89, 70, 13। फिर दिव्यांग अभ्यर्थियों का भी यहाँ पर सीट दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर लाइब्रेरी असिस्टेंट का देखिएगा तो इस तरह सीट हो गया। लाइब्रेरी अटेंडेंट का यहाँ पर सीटों की संख्या देख सकते हैं, लाइब्रेरी असिस्टेंट।
यहाँ पर आप अपने योग्यता अनुसार सभी तरह का पोस्ट देख सकते हैं। जूनियर इंजीनियर का भी पोस्ट है, असिस्टेंट इंजीनियर का भी पोस्ट है, पर्सनल असिस्टेंट का भी पोस्ट है। इसके बाद देखिएगा सिक्योरिटी इंस्पेक्टर का भी पोस्ट है, सीनियर सिस्टम एनालिसिस, इसके बाद सिस्टम प्रोग्रामर का भी पोस्ट है। तो इस तरह से देखिएगा तो टोटल नंबर ऑफ सीटों की संख्या जो है दोस्तों सात सौ नौ है। टेंटेटिव वैकेंसी है, यानी सीटों की संख्या बढ़ भी सकती है। अब आप अपनी योग्यता अनुसार देखिए किस पोस्ट के लिए क्या एग्जाम पैटर्न है। तो इसके बारे में यहाँ पर आप सैलरी का देखिएगा स्ट्रक्चर यहाँ पर दिया हुआ है। जैसे यहाँ पर लेवल टू वाला पोस्ट हो गया तो बावन सौ बीस हज़ार ग्रेड पे उन्नीस सौ है, तो इसमें लगभग आपको तीस हज़ार सैलरी मिलने वाला है। इसमें बेसिक सैलरी आपका लगभग यहाँ पर इक्कीस हज़ार हो गया, फिर इसमें हाउस रेंट, महंगाई भत्ता सब कुछ जुटने के बाद लगभग तीस हज़ार सैलरी मिलेगा। बाकी हायर लेवल का पोस्ट है, इसमें बहुत ज़्यादा सैलरी मिलने वाला है। अब चलिए यहाँ पर अन्य चीज़ों के बारे में आप सभी देखिए। तो यहाँ पर देखिएगा पे लेवल एक दो चार पाँच, यानी जो नॉर्मल वाले पोस्ट है इसमें मैक्सिमम उम्र का कंडीशन बत्तीस साल है ऑल ग्रुप सी पोस्ट के लिए। इसके बाद देखिएगा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, तो रजिस्ट्रार पोस्ट के लिए देखिएगा तो इसमें बहुत सारे चीज़ है, एक्सपीरियंस ये सब चीज़ें मांगा गया, तो आप देख सकते हैं। फाइनेंस ऑफिसर का है, लाइब्रेरियन का हो गया तो लाइब्रेरियन इसमें मास्टर डिग्री मांगा गया है। इसके बाद पीएचडी ये सब चीज़ें सारा कुछ यहाँ पर है। तो यहाँ पर आपको जो देखना है दोस्तों, जो नॉर्मल वाले पोस्ट है इसके बारे में आप सभी देखिए, एमटीएस के बारे में, इसके बाद आप यूडीसी, एलडीसी इन सभी पोस्ट के बारे में देखिए। तो अपर डिवीज़न क्लर्क यानी ऑफिस असिस्टेंट, इसमें देखिएगा बैचलर डिग्री मांगा गया यानी ग्रेजुएशन मांगा गया। इसके बाद टू ईयर एक्सपीरियंस है, एलडीसी ये सब पोस्ट में आपका होना चाहिए। टाइपिंग स्पीड है पैंतीस वर्ड पर मिनट। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर लोअर डिवीज़न क्लर्क यानी एलडीसी वाला पोस्ट, इसमें क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है बैचलर डिग्री यानी एलडीसी के लिए भी इसमें ग्रेजुएशन ही मांगा गया है। टाइपिंग स्पीड इंग्लिश में पैंतीस वर्ड पर मिनट चाहिए। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर तो कंप्यूटर ऑपरेशन यानी कंप्यूटर चलाने में प्रोफिशिएंसी होना चाहिए। सिलेक्शन जो इसमें होने वाला रिटेन टेस्ट, स्किल टेस्ट के आधार पर एमएस ऑफिस में एमएस वर्ड ये सब चीज़ें आपको चलाना आना चाहिए। इसके बाद देखिएगा एमटीएस वाला पोस्ट, एमटीएस पोस्ट में दोस्तों टेंथ मांगा गया, यानी अगर आप टेंथ पास है तो इस फॉर्म को भर सकते हैं, या आईटीआई पास है। टेंथ या आईटीआई दोनों में से कोई एक होना चाहिए, या तो आईटीआई है तो भी भर सकते हैं या टेंथ है तो भी भर सकते हैं। इसमें जो आपका सिलेक्शन होने वाला है रिटेन टेस्ट के आधार पर और ट्रेड टेस्ट यानी स्किल टेस्ट के आधार पर, ये सारा कुछ विश्वविद्यालय की ओर से या एजेंसी की ओर से डिसाइड किया जाएगा कैसे कैसे में ट्रेड टेस्ट होगा। तो एमटीएस में यानी क्वालिफिकेशन देखिएगा तो टेंथ है और बस आपका एक एग्ज़ाम देना है, एग्ज़ाम के आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। बाकी और अन्य पोस्टों के बारे में आप देख सकते हैं। लाइब्रेरी असिस्टेंट का जो पोस्ट है यानी ये जो नॉर्मल वाले जो पोस्ट है इसमें जो मांगा गया है बैचलर डिग्री लाइब्रेरी साइंस में होना चाहिए। साथ ही इसमें टाइपिंग स्पीड भी मांग दिया गया है और कंप्यूटर भी आपको चलाना आना चाहिए। इसके बाद देखिएगा लाइब्रेरी अटेंडेंट का पोस्ट है तो इसमें बारहवीं मांगा गया है और एक सर्टिफिकेट भी लाइब्रेरी साइंस से संबंधित होना चाहिए। वन ईयर का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। लाइब्रेरी असिस्टेंट का पोस्ट यहाँ पर फिर से आ गया। लाइब्रेरी अटेंडेंट का पोस्ट है, इसमें टेन प्लस टू मांगा गया है। तो यानी अलग अलग पोस्ट है अलग अलग योग्यता है तो उस अनुसार आप पोस्ट कोड के हिसाब से पोस्ट भर सकते हैं। असिस्टेंट इंजीनियर सिविल है तो इसमें यहाँ पर देखिएगा डिग्री मांगा गया, यानी ग्रेजुएशन का होना चाहिए। जूनियर इंजीनियर सिविल में तो इसमें भी बैचलर डिग्री मांगा गया है और डिप्लोमा, तो कोई एक है तो आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अब चलिए यहाँ पर आप देखिए पर्सनल असिस्टेंट का पोस्ट देखिएगा तो इसमें ग्रेजुएशन मांगा गया है, टाइपिंग स्पीड है, शॉर्ट हैंड इसमें मांगा गया है। इसके बाद स्टेनोग्राफर का पोस्ट देखिएगा तो इसमें ग्रेजुएशन का डिग्री मांगा गया है और शॉर्ट हैंड मांगा गया है, इंग्लिश में टाइपिंग मांगा गया है, कंप्यूटर चलाना आना चाहिए। इसके बाद सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट का देखिएगा तो मास्टर डिग्री यहाँ पर है, उस सब्जेक्ट से संबंधित होना चाहिए। अब चलिए दोस्तों एग्जाम पैटर्न अन्य चीज़ों के बारे में आप सभी देखिए। जनरल इंस्ट्रक्शन देखिएगा तो फॉर्म भरने की अंतिम तिथि तक आपके पास सभी डॉक्यूमेंट सारा कुछ होना चाहिए। और ये भर्ती प्रक्रिया, रिटन टेस्ट सारा कुछ जो लिया जाएगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए, तो एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट से आप सभी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अभी हो क्या रहा है कि वेबसाइट सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, तो एक दो दिनों में सारा कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, फिर आप फॉर्म को फिलअप कर पाइएगा। अगर आप ओबीसी से आते हैं तीन साल की उम्र में छूट, एस सी एस टी से आते हैं तो पाँच साल की उम्र में छूट का भी लाभ आप ले सकते हैं। इसके बाद देखिएगा दोस्तों तो एप्लीकेशन का फ़ी, तो एप्लीकेशन का फ़ी फॉर्म का फ़ी बहुत अधिक है। ग्रुप ए वाले जो पोस्ट है हायर लेवल का, इसमें दो हज़ार रुपये है, एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपये। इसके बाद देखिएगा लेवल बारह से लेकर के लेवल टेन तक जो पोस्ट है उसमें सोलह सौ रुपये है, एस सी एस टी के लिए चार सौ। इसके बाद ग्रुप बी का लेवल सात और छः के लिए बारह सौ रुपये है। अब इधर जो नॉर्मल वाले पोस्ट है यानी U D C, L D C, M T S, तो इसमें आपको जो पेमेंट करना पड़ेगा ये जो है यहाँ पर है फॉर्म का फी, ये आपको देना पड़ेगा। U R E W S O B C से आते हैं तो नौ सौ रुपये का पेमेंट, एस सी एस टी से आते हैं दो सौ पच्चीस रुपये का। अगर आप महिला है या फिर दिव्यांग है तो कोई भी आपको पेमेंट नहीं करना पड़ेगा। तो महिलाओं दिव्यांग अभ्यर्थियों को राहत है, बाकी general E W S O B C को अच्छा खासा यहाँ पर फॉर्म का फी देना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो इंटरव्यू, तो इंटरव्यू जो M T S, U D C ये सब पोस्ट में इंटरव्यू नहीं लिया जाएगा। शुरू में ही आप देख लिए कैसे क्या सिलेक्शन का प्रक्रिया था, उसमें एग्जाम के आधार पर आपका सिलेक्शन होने वाला है। फॉर्म आप एन टी ए के ऑफिशियल वेबसाइट से फिलअप कर सकते हैं। सोलह मई लास्ट डेट है और यहाँ पर लिंक है, ये लिंक पर आप क्लिक कीजिएगा। ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। अभी हो क्या रहा है कि अभी वेबसाइट सही तरीके से काम नहीं कर रहा है, तो कल से ये सही तरीके से काम करने लगेगा, फिर आप सभी इस फॉर्म को फिलअप कर पाइएगा। और अभी क्या हो रहा है कि ओपन होने में समस्या आ रही है, तो जो भी प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगा। अब चलिए यहाँ से एग्जाम पैटर्न अन्य चीज़ों के बारे में आप सभी देखिए।
वैसे देखिएगा तो अभी ओपन हो रहा है, इससे पहले क्या हो रहा था कि काम नहीं कर रहा था, तो यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। और यहाँ पर vishwa bharti recruitment test online registration, इस पर आप क्लिक कीजिएगा, रजिस्ट्रेशन सारा कुछ कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं भी है यहाँ पर। इसके बाद Bharti recruitment N T A dot A C dot in ये वेबसाइट है। इस वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में, वहाँ से आप सभी इसको फॉर्म सारा कुछ फिलअप कर सकते हैं। अब चलिए दोस्तों अन्य चीज़ों के बारे में आप सभी देखिए, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में देखिए। तो ये जो परीक्षा है दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा, रिटेन टेस्ट, इसके बाद स्किल टेस्ट, पर्सनैलिटी टेस्ट, अलग-अलग क्वालिफिकेशन के आधार पर है। तो यहाँ पर एमटीएस वाले ये जो पोस्ट है इन सभी में जो होना है एग्जाम इस तरह का पैटर्न रहेगा। जनरल अवेयरनेस यानी जीके से 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन है 2 मार्क्स का, यानी टोटल 60 अंक हो गया। इसके बाद रीजनिंग से 35 क्वेश्चन 70 मार्क्स का, मैथमेटिक्स यानी मैथ से 35 क्वेश्चन 70 मार्क्स का। इसके बाद टेस्ट ऑफ लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश, तो यहाँ पर हिंदी इंग्लिश है 30 क्वेश्चन है 60 मार्क्स का। इसके बाद कंप्यूटर से 20 क्वेश्चन 40 मार्क्स का। इस तरह से इस एग्जाम में टोटल 150 क्वेश्चन पूछा जाएगा और ये परीक्षा 300 अंकों की होगी। सिलेबस के बारे में देखिएगा तो जनरल अवेयरनेस का यहाँ पर सिलेबस है, इसमें आपको history, polity, geography, economics, current affairs ये सब चीज़ें पढ़ के जाना है। रीजनिंग में देखिएगा तो यहाँ पर पूरा रीजनिंग का सिलेबस दिया हुआ है। मैथ, तो मैथ में दोस्तों इसमें एडवांस मैथ यानी त्रिकोणमिति, ज्यामिति ये सब चीज़ें नहीं पूछा जाएगा। एरिथमेटिक यानी अंकगणित से संबंधित जो भी टॉपिक है इसी सब टॉपिक से क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके बाद देखिएगा टेस्ट ऑफ इंग्लिश और हिंदी, तो यहाँ पर हिंदी इंग्लिश से संबंधित क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें पर्यायवाची शब्द, विपरीतार्थक शब्द, संधि विच्छेद, समास, ये सब चीज़ें क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद देखिएगा कंप्यूटर अवेयरनेस, तो कंप्यूटर में क्वेश्चन भी अच्छा खासा पूछा जाएगा और अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो सारा कुछ आपको प्रैक्टिकल नॉलेज होना चाहिए इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर है। इसके बाद देखिएगा पेपर टू, तो ये पेपर टू जो है सभी पोस्ट के लिए यहाँ पर नहीं है, कुछ ही पोस्ट के लिए यहाँ पर है। इसके बारे में यहाँ पर बताया गया। यहाँ पर देखिएगा तो अलग-अलग तरह का पोस्ट है, तो ये जो भी पोस्ट है उसके लिए है। अब यहाँ पर एमटीएस ये सब पोस्ट के लिए पेपर टू ये पैटर्न वाला नहीं होगा। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों निगेटिव मार्किंग की, तो इस एग्जाम में निगेटिव मार्किंग भी रखा गया है। निगेटिव मार्किंग के बारे में आगे बताया गया, यहाँ से आप देखिए फिर आपको क्लियर हो जाएगा। अपर डिवीजन क्लर्क में देखिएगा तो यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट, स्किल टेस्ट लिया जाएगा, 35 वर्ड्स पर मिनट इंग्लिश में स्किल टेस्ट सारा कुछ होने वाला है। एमटीएस पोस्ट में कोई स्किल टेस्ट नहीं है, इस एक एग्जाम दीजिए, आप एग्जाम पास कीजिएगा फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसके बाद इंटरव्यू की बात करते हैं दोस्तों, तो इंटरव्यू जो होने वाला है ग्रुप ए वाले पोस्ट में पे लेवल टेन और उससे अबव बारह तेरह चौदह नंबर का जो लेवल टेन यानी सैलरी के आधार पर है, तो उसमें सौ मार्क्स का इंटरव्यू लिया जाएगा। इसके बाद मिनिमम क्वालिफाई का जो कंडीशन है चालीस प्रतिशत, लेकिन इस पर आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला, लगभग आपको पचहत्तर प्रतिशत मार्क्स लाना पड़ेगा।
इसके बाद देखिएगा निगेटिव मार्किंग के बारे में, तो one by four negative marking, यानी आप चार क्वेश्चन गलत कीजिएगा तो एक सही का मार्क्स आपका कट हो जाएगा। पेपर वन पेपर टू दोनों में निगेटिव मार्किंग पर क्वेश्चन के आधार पर रखा गया है। मेरिट लिस्ट सारा कुछ यहाँ पर रिटेन एग्जाम में मार्क्स के आधार पर बनने वाला है। तो यहाँ से दोस्तों आपको इस भर्ती के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गया। आप एनटीए के ऑफिशियल वेबसाइट से इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म भरने का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी आप इस वीडियो को पूरा शुरू से अंत तक देख लीजिए, कैसे क्या सिलेक्शन होने वाला है, सैलरी कितना क्या मिलेगा, एग्जाम का सिलेबस क्या कुछ है, सभी चीज़ों के बारे में संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को मिल जाएगा।